हाँ दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं धनु राशि के जातकों के बारे में और उनके जीवन में घटने वाली कुछ घटनाओं के बारे में, जो कि मार्च से लेके दिसंबर के बीच में धनु राशि वालों के जीवन में घटने वाली है। इसे आप एक तरह की भविष्यवाणी भी कह सकते हैं धनु राशि के जातकों के लिए। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक इन घटनाओं के बारे में जानने के लिए। और वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें कर कर अगर कुछ नकारात्मक भी होने वाला है इस अवधि में आपकी राशि में, तो उससे आप छुटकारा पा सकते हैं और बच सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं पहली घटना की, जो कि धनु राशि वालों के जीवन में हो सकती है मार्च से दिसंबर तक। तो मार्च में आपकी शिक्षा से संबंधित कोई बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है। इस अवधि में आपको धन लाभ के योग बनते हुए दिख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से कोई धन आपको मिलता हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ धन कमाने के नए स्रोत भी आपको मिलेंगे। दूसरी घटना की अगर बात की जाए जो कि आपके जीवन में घट सकती है, तो इस वर्ष लोहे, मशीनरी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट आदि से संबंधित अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फल मिलेगा और आपका ये व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। आपकी डेली इनकम में काफ़ी अच्छी वृद्धि होगी। तीसरी अगर घटना की बात की जाए तो इस पूरे वर्ष आपकी सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, परंतु कहीं ना कहीं आप चीज़ों से असंतुष्ट रहेंगे। आपके साथ सब कुछ अच्छा होगा, सुख सुविधाएं अच्छी मिलेंगी, पैसा अच्छा आएगा, परंतु फिर भी आपको चीज़ों में संतुष्टि नहीं होगी। आपके सारे काम अच्छे हो जाएंगे, सब अच्छा अच्छा होगा पूरे वर्ष, फिर भी आप उनसे संतुष्ट नहीं होंगे। आपको लगेगा कि काश ऐसा हो जाता तो ज़्यादा अच्छा होता, तो सेटिस्फैक्शन आपके अंदर नहीं रहेगा। चौथी घटना की अगर बात की जाए तो इस पूरे वर्ष आपको अपने किए हुए कार्यों में संदेह रहेगा। आप सब कुछ अच्छा कर रहे होंगे, आपके सारे काम आप परफेक्शन से कर रहे होंगे, फिर भी आपको कहीं ना कहीं ये डाउट रहेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैंने कुछ गलत कर दिया हो, और आप बार-बार अपने किए हुए काम को चेक करेंगे। आपके मन में ऐसा डर रहेगा, ऐसी भावना रहेगी कि शायद आपसे काम सही नहीं हो रहा है। अब अगर पांचवी घटना की बात की जाए तो अप्रैल तक आपकी इच्छाओं में वृद्धि होगी, जिन्हें पूरा करने के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे। ऐसा अप्रैल तक होगा और इस अवधि में आपके ज्ञान में भी काफ़ी वृद्धि होने वाली है और जो भी आप मेहनत करेंगे उसके फल भी आपको मिलेंगे, क्योंकि आपकी इच्छाएं भी पूरी होती दिख रही हैं इस पूरे वर्ष में। अब अगर छठी घटना की बात की जाए जो कि धनु राशि के जातकों के जीवन में हो सकती है मार्च से लेकर दिसंबर तक, तो मिड अप्रैल से मिड मई तक सरकारी नौकरी के लिए अगर आप प्रयास करेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे पूरे पूरे योग बन रहे हैं कि आपको सरकारी नौकरी में लाभ मिल सकता है। तो अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसका अगर एग्ज़ाम इस ड्यूरेशन में है तो बिल्कुल पूरे मन से उसके लिए तैयारी कीजिए और आपको उसमें सफलता मिलने के अच्छे योग बनते दिख रहे हैं। ग्रह गोचर जो है सब आपके अनुसार है।
अब सातवीं घटना की अगर बात की जाए तो मई के बाद विदेश संबंधी काम आपके बनेंगे। पेट संबंधी समस्या आपको थोड़ी सी हो सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर विदेश में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई बिजनेस है आपका तो आपको कोई बड़ी डील मिल सकती है जिससे आपको बड़ा लाभ मिल सकता है। साथ ही साथ जो लोग एमएनसी में जॉब करते हैं, यहाँ पे अगर वो थोड़ा प्रयास करते हैं तो उनको अच्छा प्रमोशन भी मिल सकता है, जिससे उन्हें अच्छा इंक्रीमेंट भी मिल जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा अपने पेट का ध्यान दीजिएगा, तो बाहर का खाना पीना थोड़ा सा अवॉइड करें, तला भुना खाने की कोशिश ना करें, क्योंकि इससे जो है आपके डाइजेशन पे इम्पैक्ट पड़ेगा और कहीं ना कहीं आपको नुकसान हो सकता है, आपको पेट संबंधी समस्या आपकी उखड़ सकती है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बहुत ध्यान देनी है कि आपको किसी पर जल्दी भरोसा नहीं करना है। अगर आप किसी के ऊपर ज़्यादा भरोसा करेंगे तो यहाँ पे आपका भरोसा टूट सकता है, तो ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा आपको किसी पर नहीं करना है इस अवधि में। बैंक बैलेंस आपका जो है मार्च से लेकर दिसंबर तक काफ़ी अच्छा बढ़ने वाला है और आपका कम्युनिकेशन भी अच्छा रहेगा। तो कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पे आपकी बहुत अच्छी होने वाली है और आपका बैंक बैलेंस भी अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं से धन लाभ होता दिख रहा है और धन का आवागमन आपके आपके राशि के अनुसार आपके जीवन में होता रहेगा। तो आपके लिए समय काफ़ी अच्छा है ये। बाकी अगर आठवीं घटना की बात की जाए तो जुलाई के बाद आपके पास थोड़ा सा काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, जिसे आपको हैंडल करना पड़ेगा। हालांकि आपके सारे काम जो है पूरे हो जाएंगे, परंतु फिर भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा काम आपको करना पड़ सकता है जुलाई के बाद। पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी रह सकती है इस अवधि में, तो थोड़ा आपको उनका ख्याल रखना पड़ेगा। अगर व्यापार करते हैं तो डेली इनकम में काफ़ी अच्छी वृद्धि होती दिख रही है जुलाई के बाद। इस साल नौवीं घटना की अगर बात की जाए तो इस साल मैरिड लाइफ आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है और मैरिड लाइफ में कोई भी समस्या नहीं है। पति पत्नी में अच्छा मेलजोल रहेगा, अच्छा कम्युनिकेशन रहेगा, किसी भी तरह का कोई कम्युनिकेशन गैप नहीं है यहाँ पे, कोई मिस कम्युनिकेशन नहीं है। बाकी करियर में आप बहुत अच्छा करेंगे और आपके जो है यहाँ पे दिमाग में एक डर की स्थिति बनी रहेगी कि आप जो है आगे की लाइफ आपकी कैसी होगी, आप मैनेज कर पाएंगे चीज़ों को या नहीं कर पाएंगे, परंतु आपको डरना नहीं, सब कुछ आगे अच्छा होगा। आपके दिमाग में हमेशा ये डर बना रहेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि कल को मेरी जॉब चली जाए तो मुझे मैं कैसे सर्वाइव करूंगा, या मेरा बिजनेस बंद हो जाए तो कैसे सर्वाइव करूंगा। तो नकारात्मक विचार आपको अपने मन में नहीं आने देना है, बाकी सारा कुछ अच्छा रहेगा। तो जैसा मैंने बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा, जिसे करके जो भी नकारात्मक प्रभाव आने वाले आपकी राशि के ऊपर इस अवधि में, उससे भी आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको रोज़ाना जो है गुरु का बीज मंत्र 108 बार जाप करना है, साथ ही साथ पक्षियों को रोज़ाना दाना पानी डालना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो मार्च से लेकर दिसंबर तक का समय है बहुत अच्छा रहने वाला है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।